आशाड महा के कुष्ण पक्ष की चतुरती तिथी को संकष्टी चतुरती का वरत रखा जाएगा। इस बार 17 जून की संकष्टी चतुरती का वरत सर्बार्त सिध्धी योग में है। यह योग सफलता प्रदान करेगा, इस योग में संकष्टी चतूरती व्रत और पूजा करने से भगवान गनेश प्रसन्न होंगे, इनकी कुरुपा से आपके बिगडे काम पूरे होंगे, कारियों में सफलता प्राप्त होगी, सुख और सवभाग्य में पृद्धी होगी, संकष्टी चतूरती की रात, चंद्रमा की पूजा करने का विधान है, इसके बिना यह व्रत पूरा नहीं होगा, क्योंकि चंद्रदेव को गनेश जी से वरदान प्राप्त है, हाला कि विनायक चतूरती को चंद्रमा की पूजा नहीं करते, 17 हचोन की रात 10 पचकर 3 मिनिट पर चंद्रमा का उदय होगा संकष्ठी चतुरती वरत में दिन के समय गनेश्ची की विदी विधान से पोजा होती है लेकिन इस दिन चंद्रमा की पोजा के लिए चंद्रोदय का काफी समय तक इंतजार करना पड़ता है इस दिन प्रातस नान के बाद संकष्ठी चतुरती वरत और पोजा का संगल्प करे फिर शुबसमय में गनेश्ची का अभिशेक करे उनको वस्त्र, जन्न, फूल, माल, धूब, दीप, गंध, मोदक, लड़ू, आदी अरपित करे इसके बाद गनेश्च चालीसा का पाठ करे फिर संकष्ठी चतुरती वरत कथा सुने या पढ़े, पोजा का समापन गनेश्ची की आरती से करे, फिर प्रसाद वितरन करे, रात के समय में चंद्रदवय पर चंद्रमा की पोजा करे, उसके बाद पारन करके वरत को पूरा करे, आप सभी को संकष्ठी चतुरती की हारद झालीक?